जिज्ञासु मित्रों, बहुत बहुत अभिनंदन आपका Divya Srijan Spiritual चैनल में। यहाँ प्रत्येक रात्रि 9 बजे हम LIVE चर्चा, आध्यात्मिक LIVE चर्चा का कार्यक्रम लेकर उपस्थित होते हैं और आज भी यह कार्यक्रम शुरू हो गया है। आप सभी से आग्रह कि जरूर शीघ्र इसका लाभ उठाएं। तो आज का जो विषय है द्वैत अद्वैत भेद, और यह जो चर्चा है मांडुक्य कारिका पर आधारित है। द्वैत अद्वैत भेद के और भी आधार हो सकते हैं, परंतु हम जो चर्चा आज करने वाले हैं मांडुक्य कारिका के ऊपर ही आधारित है। तो मुख्य रूप से अब जो चर्चा है, कल हमने तेरहवें चौदहवें श्लोक तक चर्चा किया था और आज अद्वैत प्रकरण, मांडुक्य कारिका का अद्वैत प्रकरण नामक अध्याय जो है उसके सोलहवें श्लोक से हम चर्चा करेंगे। तो पंद्रहवें श्लोक में भी और उसके पहले भी एक बात बहुत स्पष्ट रूप से समझाई जा रही है कि जो अद्वैत है वह पारमार्थिक विषय है। आज की चर्चा आप समझ पाएं इसके लिए जरूरी है कि पहले जो तर्क दिए गए हैं उनको भी समझना पड़ेगा। सबसे नंबर वन विषय कि अद्वैत जो है वो पारमार्थिक विषय है, वह व्यवहारिक नहीं है। व्यवहारिक मतलब कि जैसे कि आज हम चर्चा कर रहे हैं, बैठे हुए हैं, तो यह एक व्यवहारिक विषय है। व्यवहारिक विषय में तर्क होता है, पारमार्थिक विषय में तर्क नहीं होता। अर्थात उसको जानने का माध्यम तर्क नहीं बन सकता। पारमार्थिक विषयों को जानने का माध्यम तर्क नहीं बन सकता। जो व्यवहारिक विषय है उनमें तर्क चलेगा, उनमें इंद्रिय बोध चलेगा, तो यह विषय नहीं है। इस भेद को समझना होगा, ठीक है। अब हम चलते हैं कि अद्वैत, दूसरा एक और तर्क दे दिया गया, कल भी इस पर चर्चा थोड़ी सी हुई थी कि अद्वैत उपासना का विषय है। उपासना क्या है? उपासना ज्यादातर लोग वैसे उपवास का अर्थ समझते हैं कि भाई भोजन ना करो, परंतु उपासना, उपवास अर्थात उपासना का अर्थ है साधना का विषय है। ऐसा अभ्यास करना जिससे कि आप इंद्रियातीत अनुभूतियों में से जुड़ सकें। इंद्रियातीत पहले यह जो फिजिकल हमारी जो इंद्रियां हैं, आंख चरम चक्षु है, चरम कर्ण है, तो फिजिकल कान, फिजिकल आंखें हैं, इनसे बियॉन्ड जाकर पहले देखना अनुभव शुरू करें। उसके बाद उसके भी परे जाने की कला, यह उपासना, यह साधना का विषय हो जाएगा। तो उपासक कैसा है? निधिध्यासन आदि क्रियाओं का अभ्यास हो रहा है, नहीं हो रहा है? तो जो उपासक है, जो उपासना करने वाला है, उसी के माध्यम से अद्वैत का विषय गम्य है, अद्वैत उसके द्वारा जाना जा सकता है। अन्यथा अगर आप भावनात्मक विषय की चर्चा करेंगे, भावनात्मक प्रेम की चर्चा करेंगे, भावनात्मक तथ्यों की चर्चा करेंगे, तो वह विषय भावनात्मक विषय अद्वैत का नहीं है, वहाँ द्वैत आ जाएगा। तो द्वैत क्या है? अद्वैत के अनुसार एक है द्वैत के अनुसार अद्वैत को देखना। तो जब आप द्वैत सिद्धांत को पढ़ेंगे, माधवाचार्य जी का द्वैत सिद्धांत है, अगर आप द्वैत फिलॉसफी को पढ़ेंगे तो उसमें अद्वैत का खंडन दिया जाएगा, उसमें अद्वैत को काटा जाएगा। लेकिन जब आप अद्वैत से द्वैत को देखना और द्वैत के से अद्वैत को देखना, तो जो दर्शन शास्त्रों का और इन सब विषयों पर अनुसंधान करते हैं, वो दृष्टि अपनाने में कई बार क्या होता है कि आप बायस्ड होते हैं, आप पक्षपाती होते हैं, आप निरपेक्ष होकर या निष्पक्ष होकर, निष्पक्ष होकर आप किसी विचारधारा का ना अध्ययन करते हैं ना अभ्यास करते हैं। और जब आप निष्पक्ष होकर अध्ययन अभ्यास नहीं करते तो संभव है कि आप सही जगह पर नहीं पहुँचने वाले, सही जगह पर नहीं पहुँचने वाले। इसीलिए सबसे पहला विषय क्या है कि द्वैत का चश्मा पहनकर अद्वैत को देखो। द्वैत का चश्मा पहनकर अद्वैत को देखोगे तो अद्वैत कभी भी नजर नहीं आएगा। अद्वैत के विरोध में तर्क मिलेंगे, अद्वैत के खंडन में तर्क मिलेंगे। लेकिन जब अद्वैत का चश्मा पहनकर द्वैत को देखोगे तो द्वैत का खंडन नहीं होगा। यह अद्वैत की विशेषता है। जो लोग कई मित्र जैसे यहाँ पर लिख देते हैं कि तीन सत्ताएँ हैं, तीन वस्तुएँ सनातन हैं, जीव, माया और ईश्वर, अद्वैत में यह स्वीकृति कभी नहीं हो सकती। पहली बात तो यह तो मैंने कल भी कहा कि आपके तार्किक मन को यह कैसे स्वीकार हो जाता है कि तीन सत्ता हो सकती है। अगर तीन सत्ता होगी तो उन तीन सत्ताओं की सीमा निश्चित होगी। अगर आपने कह दिया कि जीव ईश्वर में कभी विलीन नहीं हो सकता, तो इसका मतलब जीव की सीमा निश्चित है और साथ ही साथ ईश्वर की सीमा भी निश्चित है कि ईश्वर जीव को अपने आप में विलीन नहीं कर सकता।
विलीन नहीं कर सकता, क्योंकि वो अलग अलग है। ठीक है? तो समुद्र और नदी एक हो जाते हैं जब नदी समुद्र में विलीन हो जाती है। ठीक है? वो अलग नहीं रह जाते। वास्तव में कुल मिलाकर समुद्र का ही पानी, और देखा जाए तो सब एक है। सबसे ज्यादा बादल समुद्र के जल से बनते हैं, वाष्प वाष्पित होकर, वाष्पीकरण से। ठीक, फिर वो बरसते हैं, नदियों का रूप धारण करते हैं, पर्वतों से, झरनों से, अनेक स्रोतों से नदियों में मिलकर फिर समुद्र में ही जाकर मिल जाते हैं। तो वह वहीं के वहीं रहते हैं। अभी तो हमने एक उदाहरण दिया कि समुद्र की लहरें जिस प्रकार से समुद्र में ही उठती हैं, समुद्र से बाहर नहीं होती, समुद्र में ही उठती हैं, समुद्र से भिन्न भी नजर आती है, लेकिन समुद्र में ही मिलती रहती है। वैसे ही जीव इसी आत्मा रूपी सागर में है, कहीं अलग नहीं है। लेकिन इंद्रिय इंद्रिय जगत, भ्रम रूपी जगत होने के कारण, यही माइक जगत है होने के कारण वह ऐसा दिखाई देने लग जाता है कि वह अलग है। तो जीव को अलग बताने वाले अगर वो ये कहते हैं कि जीव कभी ईश्वर में लीन नहीं हो सकता, तो ईश्वर की भी एक सीमा यहां निश्चित होती है। क्योंकि अगर आप ये कहोगे कि फलानी वस्तु फलानी वस्तु से अलग है, अगर आप पानी में पत्थर डाल दो, पत्थर डाल दो तो पत्थर हमेशा पानी से अलग रहेगा, पत्थर कभी भी उसमें लीन होने वाला नहीं है। लेकिन पानी में बर्फ का टुकड़ा डाल दो तो बर्फ का टुकड़ा भी पत्थर की भांति है, वह भी ठोस है, कठोर है, परंतु वह पानी में लीन हो रहा है। वो जैसे जैसे उसका टेम्परेचर बढ़ेगा वैसे वैसे वो पानी ही बन जाएगा, क्योंकि वो पानी ही है, उसका संपूर्ण आकार पानी है। अब उस बर्फ की तुम मूर्तियां बना लो। यूरोप में एक आर्टिस्ट है, आज भी है, जो बर्फ की मूर्तियां बनाता है। ठीक है, वास्तव में वो बर्फ की बनी हुई मूर्तियां पानी की ही तो मूर्तियां हैं। आप पानी को किसी एक स्थान पर रख नहीं सकते, बर्फ के टुकड़े को रख सकते हैं। अगर उसे वैसा ही तापमान मिले तो वो लंबे समय तक वैसे ही बना रहेगा, वहां से हिलेगा डुलेगा नहीं, वो बहने वाली, उसके जो बहने वाला गुण था वो खत्म हो जाएगा। लेकिन है तो वो पानी, अगर अलग आकृति रखने के बाद भी।
तो वैसे आत्मा तुम्हें इंद्रिय जगत में भिन्नताएँ और द्वैत दिखाई देता है, जहाँ विषय भावनात्मक है। इसलिए संपूर्ण संसार अष्टावक्र महागीता या मांडुक्य कारिका में भी चर्चा हो चुकी। क्या चर्चा हो चुकी? कि संपूर्ण संसार भावनात्मक, संपूर्ण संसार कल्पना मात्र, भावना मात्र है, इस प्रकार से कह दिया गया। इसलिए जिज्ञासु इस पर विचार करना चाहिए। तो आगे की जो चर्चा है कुछ इसी प्रकार से द्वैत अद्वैत भेद को बताने का प्रयास किया गया है। तो द्वैत क्या है? द्वैत वास्तव में अद्वैत का कार्य है। द्वैत को अद्वैत की दृष्टि से देखना और अद्वैत को द्वैत की दृष्टि से देखना थोड़ा सा डीप कॉन्सेप्ट है। जिन्होंने दर्शन शास्त्रों पर अध्ययन किया होगा वो शायद ज्यादा समझ समझ पाएँगे। द्वैत से अद्वैत देखोगे तो नजर नहीं आएगा, इंद्रियों से ब्रह्म देखोगे तो नजर नहीं आएगा। हाँ, वहाँ से द्वैत देखोगे, अद्वैत से जब द्वैत देखोगे तो द्वैत अद्वैत का कार्य है, उसका विवर्त मात्र है। यह द्वैत जगत उस अद्वैत का विवर्त मात्र है, मैनिफेस्टेशन है और कुछ नहीं है। जैसे समुद्र की लहरें हमें आकर्षित करती हैं, वो एक मैनिफेस्टेशन है समुद्र का, किसी कारण से हो रहा है। तो उसी प्रकार यह ब्रह्म है। तो आइए श्लोक क्या कहते हैं। तो सोलहवें श्लोक में उपासना की चर्चा करते हुए महर्षि गौड़पाद कहते हैं, आश्रमा स्त्रीविधा हीन मध्यो उत्कृष्टयः उपासनो पदिष्ठेयम तदर्थ मनुकंपया। आश्रम तीन प्रकार के हैं, अधिकारी पुरुष तीन प्रकार के हैं, हीन, मध्यम और उत्कृष्ट दृष्टि वाले, जो उपासना के अधिकारी हैं, जो उपासना करने वाले हैं, जो अद्वैत की उपासना करने वाले हैं। तो अद्वैत को जानोगे तो किताबों से पढ़कर मात्र तर्क वितर्क और शास्त्रार्थ करके नहीं जानोगे, अद्वैत को उपासना से जानोगे, साधना से जानोगे। तो तीन प्रकार के होते हैं, हीन, मध्यम और उत्कृष्ट, इस प्रकार से वर्णन मिलता है। तो कर्माधिकारी आश्रमी एवं सन्मार्गी वर्णी लोग, क्योंकि आश्रम शब्द उनका भी उपलक्षण कराने वाला है। तीन प्रकार किस प्रकार? हीन, मध्यम और उत्कृष्ट दृष्टि वाले, अर्थात जिनकी दृष्टि यानी दर्शन सामर्थ्य हीन, निकृष्ट, मध्य और उत्कृष्ट है, ऐसे मंद, मध्यम, उत्तम बुद्धि के सामर्थ्य से संपन्न है, मतलब सोचने वाले, विचार रखने वाले, उन मंद और मध्यम दृष्टि वाले आश्रम आदि के लिए इस उपासना और कर्म का उपदेश किया गया है। ठीक है, मंद और मध्यम के लिए उपासना और कर्म का उपदेश है।
और आत्मा एक और अद्वितीय है, ऐसी उनकी निश्चित उत्तम दृष्टि है। उनके लिए मतलब कि जो संसार में रहने वाले जो लोग हैं, जो गृहस्थ जीवन भी यापन करने वाले लोग हैं, उनको मध्य की श्रेणी में ले लिया जा रहा है कि भाई वो इस प्रकार से अपना जीवन भी जीते हैं, अनेकों कर्म भी करते हैं, तो उनकी उपासना मध्य श्रेणी में हम उपासना के संदर्भ में कह सकते हैं। लेकिन जिनके पास समय है, वो पूरा समय, जिसके मन ने, मन से मनन नहीं किया जा सकता, बल्कि जिसके द्वारा मन मनन किया कहा जाता है, उसी को तो ब्रह्मजान। यह उस, यह जिसकी तू उपासना करता है ब्रह्म नहीं, वह तू ही है। तो जिन्होंने उपासना करते करते स्वयं ये साक्षात्कार कर लिया है, अहम ब्रह्मास्मि, कि मैं ही ब्रह्म हूं, जो ऐसी साक्षात्कार की अवस्था में जा चुके हैं, अहम आत्मा, जिन्होंने अहम आत्मा को जान लिया है, अयम आत्मा ब्रह्म को जान लिया है, वो उत्तम कोटि के। यहां पर देखिए संन्यास गृहस्थ की बातें नहीं हो रही हैं, आश्रम से कंफ्यूज मत कीजिएगा। तो यहां पर तीन अलग आश्रम अद्वैतवादियों के लिए कहा जा रहा है कि अद्वैतवादी भी तीन प्रकार के होते हैं। अद्वैतवादी उपासक तीन प्रकार के होते हैं। कौन से होते हैं? एक उपासक है जो कि निरंतर उपासना में तो रहता है, अपने संसार के कर्म भी करता है, हो सकता है कि वो गृहस्थ हो या गृहत्यागी हो। तो क्योंकि वाचस्पति मिश्र जैसे महान अद्वैतवादी, राजा जनक जैसे महान अद्वैतवादी परम गृहस्थ थे, तो वह गृहस्थ होकर भी उन्होंने अद्वैत सूत्रों को दिया, क्योंकि वो जानते थे, इसलिए कर्म उपासना। और अर्जुन और कृष्ण भी उसी अवस्था में हैं। एक योद्धा रूप में दो योद्धाओं का वार्तालाप है, जिसे हम श्रीमद् भगवत गीता कहते हैं। दो गृहस्थों का वार्तालाप है, जिसे हम श्रीमद् भगवत गीता कहते हैं। तो इसलिए विचार भी उसी ढंग से करना चाहिए जिस परिवेश में लिखी गई है बातें, जिस परिवेश में विचार किया गया है। ठीक, तो जो नियमित रूप से अपने संसार के कर्म भी करता है, अद्वैत उपासना भी करता है, कर्म करते हुए भी अद्वैत उपासना करता है, वैसा चिंतन रखता है, वैसी विचारधारा रखता है, वह निश्चय ही मध्यम वर्ग का या मंद वर्ग की श्रेणी में वो आ जाएगा, जैसी उसकी अवस्था होगी। लेकिन जो उपासना करते हुए, साधना करते हुए जो जान गया, मात्र विचारों में नहीं, जिसका यह अनुभव बन गया, जिसका यह जीवन बन गया, अहम ब्रह्मास्मि, अयम आत्मा ब्रह्म, सर्व खलमिदम ब्रह्म, ठीक है, जिसका यह जी अनुभव बन गया, मात्र बातें नहीं, मात्र तर्क नहीं, जिसका यह जीवन बन गया, अनुभव भी ना कहना उचित होगा, जिसका यह जीवन ही बन गया। वास्तव में जीवन बनेगा तभी अनुभव बन पाएगा, नहीं तो कोई छोटी मोटी कोई अनुभूति प्राप्त कर लेने मात्र से कोई आत्म साक्षात्कार सिद्ध नहीं होता, ध्यान रखना चाहिए। लेकिन आजकल लोग थोड़ा सा अनुभव क्या हो गया, थोड़ी सी कुछ चीजें दिख क्या गई, स्वयं को आत्मज्ञानी ब्रह्मज्ञानी घोषित करवा देते हैं। तो ऐसे भ्रम में रहते हैं। तो ऐसे भ्रम में रहने वालों ने ही धर्म को खराब किया। सनातन धर्म के दोषी हैं, शास्त्रों के प्रति दोषी लोग हैं वो लोग जो ऐसी घोषणा कर देते। इसीलिए यहाँ पर हीन, मध्यम और उत्कृष्ट साधकों की, आश्रम वाले अद्वैतवादियों की चर्चा की जा रही है। ब्रह्मास्मि को अनुभव कर लेते हैं, जान लेते हैं, अयमात्मा ब्रह्म को जान लेते हैं, वो उत्कृष्ट कोटि के आश्रम वाले हैं। ऐसा भी इस प्रकार से इस विषय को समझना चाहिए। आगे फिर यह दावा किया जा रहा है कि आत्मदर्शन में किसी का विरोध नहीं है। क्या कहते हैं महर्षि गौड़पाद, उसको समझना है। स्वसिद्धांत व्यवस्थासु द्वैतिनो निश्चिता दृढ़स परस्परम विरुध्यन्ते तैर्यम न विरुध्यते। द्वैतवादी अपने अपने सिद्धांतों की व्यवस्था में दृढ़ आग्रही होने के कारण आपस में विरोध रखते हैं, परंतु यह अद्वैत आत्मदर्शन उनसे विरोध नहीं रखता। जो द्वैतवादी सिद्धांत है, अब यहाँ पर द्वैतवादी सिद्धांतों में मुख्य रूप से किसको लिया जाता है? जो ब्रह्म और जीव को अलग-अलग मानते हैं, साथ ही पुरुष और प्रकृति को भी मानते हैं। जैसे सांख्य में पुरुष प्रकृति की सत्ता को लिया गया है, माना गया है, तो उसको भी मानते हैं। लेकिन सांख्य में विरोधाभास नहीं होता। योग शास्त्र में या पतंजलि के योग में विरोधाभास नहीं आता। क्यों नहीं आता? क्योंकि वह अंततः कैवल्य की चर्चा करते हैं, और जो कैवल्य की बात है वो अद्वैत से ही मिलती जुलती हो जाती है। वास्तव में अद्वैत दर्शन क्या करता है कि वह विशेष रूप से अद्वैत तत्व की व्याख्या करता है, और पतंजलि दर्शन विशेष रूप से अभ्यास पर फोकस करता है कि प्रैक्टिस। लेकिन जिनको मात्र तर्क वितर्क करना है, जिनको सिर्फ तर्क वितर्क करना है, वो कभी उस मूल उपदेश को समझ नहीं पाएंगे कि मूल उपदेश क्या है। इसलिए यहां पर अद्वैत कहता है कि जितने भी द्वैतवादी, द्वैतवादी विचारधारा है, वैशेषिक, वैशेषिक की विचारधारा भी द्वैतवादी है, न्याय की विचारधारा भी द्वैतवादी भी इसकी श्रेणी में आएगा, लेकिन उन सब का विषय अलग अलग हो जाता है। परंतु जो द्वैतवाद है, जो वेदांत के अंतर्गत माधवाचार्य जी का जो द्वैतवाद आता है या उसके बाद भी द्वैत की कई शाखाएँ आती हैं, तो उसमें ईश्वरीय संदर्भ में, सत्ता संदर्भ में ही द्वैत को स्वीकृति दे दी गई है। जैसे कि जीव और ब्रह्म का द्वैत, और फिर जीव, ईश्वर और माया का त्रैत, त्रैत की भी स्वीकृति है, त्रैतवाद की भी स्वीकृति है। लेकिन खुद से सोचे कि तीन स्वतंत्र सत्ताएँ कैसे हो सकती हैं। अगर तीन सत्ताएँ स्वतंत्र होंगी तो वो तीनों एक दूसरे की सीमा को बांधेंगी, बांधेंगी, फिर वो सीमित करेंगी, उसे सीमित करने का प्रयास करेंगी। तो आप कहोगे कि नहीं, ये दो तो सर्वव्यापी नहीं है, एक सर्वव्यापी, ये कौन सी बात है? तो या तो सत्ता मानो ही मत, उसे सत्ता मानो ही मत ना, जो सर्वव्यापी है सत्ता तो वही हो सकता। सर्वव्यापी क्या, स्वयं सर्व सर्वत्र है। सर्वव्यापी भी कहना, कई बार सर्वव्यापी के रूप में लोग ऐसे लेते हैं कि जैसे बल्ब जल रहा है लेकिन पूरे कमरे में बल्ब की रोशनी फैल रही है तो बल्ब सर्वव्यापी है। जी नहीं, कमरे के अंदर बल्ब को आप सर्वव्यापी नहीं कह सकते, क्योंकि वो एक जगह पर है, वहाँ से वो अपना अपनी रोशनी रूपी जो ऊर्जा है वो फेंक रही, लेकिन वो स्वयं तत्व रूप में वो सर्वव्यापी नहीं कहलाएगी। तत्व रूप में वो कभी भी सर्वव्यापी इस तरह से नहीं कहला सकती है। ठीक है, तो सर्वव्यापी होने का मतलब कि वास्तव में सर्वव्यापी, तत्व रूप में सर्वव्यापी है। ठीक है, वही तत्व है जिससे सब कुछ बना है, उसी का प्रकाशन मात्र है, सारे तत्व प्रकाशित हो रहे हैं तो उसी तत्व से। जैसे एक ही सूत है ना, अब एक ही सूत है, उससे आप कुर्ता बना लो, बनियान बना लो, पैंट बना लो, पजामा बना लो, टोपी बना लो, वह सूत कितने रूपों में प्रकाशित हो रहा है। यह भी एक उदाहरण है, वह तो ब्रह्म है, तो ना जाने कितने रूप धारण कर सकता है, कितने मैनिफेस्टेशन। लेकिन जो रूपों का विषय है, लेकिन जो रूपों का विषय है वह इंद्रिय जगत का विषय है, इंद्रिय जगत का विषय है। इसलिए इंद्रियों से देखने में, समझने में हमें दो वस्तुएँ नजर आती हैं, जड़ और चेतन। अपने तर्कमय बुद्धि से हमें दो ही वस्तुएँ समझ में आती हैं, जड़ और चेतन। लेकिन जो असली वस्तु है वह तो कैवल्य से प्राप्त होगा, पतंजलि ने कहा है। वहाँ प्रकृति नहीं रहेगी, कैवल्य हो जाने के बाद प्रकृति नहीं रहेगी।
क्योंकि प्रकृति तो बुद्धि, अहंकार, मन, इंद्रियों से है ना, और आपने तो इसका लय कर दिया। इसीलिए अद्वैत क्या कहता है, अद्वैत का तर्क क्या है, यह जो तर्क दिया गया यहां पर मांडुक्य कारिका में, अद्वैतम परामर्थो ही द्वैतम तदभेद उच्यते तेषाम उभयथा द्वैतम तेनाय न विरुद्धते। अद्वैत परमार्थ है और द्वैत उसका भेद है। अद्वैत परमार्थ है, द्वैत उसका भेद है, द्वैत उसका कार्य है, उसका प्रकाशन है। Dvaita is the manifestation of Advaita, Dvaita is the manifestation of Advaita. तो द्वैत जो है अद्वैत का कार्य है, तथा उन द्वैतवादियों के मत में दोनों प्रकार से ही द्वैत है, इसीलिए उनसे इसका विरोध रहेगा, क्योंकि वो द्वैत से हटकर देख नहीं सकेंगे, वो तर्कों से ही सब कुछ बताने और प्रमाणित करने का कोशिश करेंगे। स्वसिद्धांत व्यवस्थासु द्वैतिनो निश्चिता दृढ़, द्वैतवादी अपने अपने सिद्धांतों की व्यवस्था दृढ़ आग्रही। तो अब ये प्रश्न उठता है, क्या उनकी जो खोज है गलत है? क्या द्वैतवादी खोज गलत है? अब ये बात अद्वैत से समझिए। जी नहीं, द्वैतवादी खोज गलत नहीं है। पूर्व द्वैत, दो प्रकार के द्वैत हैं, शंकराचार्य के पूर्व द्वैत। वैसे तो देखिए अद्वैत की चर्चा तो बहुत पहले से उत्तर मीमांसा हो गया या फिर ब्रह्मसूत्र हो गया या फिर ग्रंथों में चली आ रही है, उपनिषदों में। उसको कुछ विशेष महत्व देने वाले एक संप्रदाय हुआ, राजा जनक का ही संप्रदाय, उसे अगर हम मान ले, क्योंकि शुकदेव मुनि राजा जनक के शिष्य थे और योगी गौड़पाद शुकदेव मुनि के शिष्य माने जाते हैं, और योगी गौड़पाद के शिष्य गोविंद पाद हुए और गोविंद पाद के शिष्य आदि गुरु शंकराचार्य कहे जाते हैं। ऐसा मिलता है प्रमाणिक जो इनकी ग्रंथ हैं उनमें ऐसी चर्चा मिलती है कि योगी गौड़पाद शुकदेव मुनि के शिष्य थे, शुकदेव मुनि राजा जनक के शिष्य थे, जनक विदेही थे, गृहस्थ व्यक्ति थे। फिर एक और अद्वैतवादी की चर्चा आती है, बहुत प्रसिद्ध हुए वाचस्पति मिश्र। लगभग वो आचार्य शंकर के समकालीन या उससे पूर्व हुए थे वाचस्पति मिश्र। उन्होंने अपने अद्वैत पर भामती नामक ग्रंथ दिया, बहुत रेयर है, अगर कहीं से आपको मिल जाए, मैंने कुछ प्रतियां किसी विद्वान से लेकर पढ़ी हैं तो जरूर बताएं मुझे भी, तो उसमें भी चर्चा अद्वैत की है। तो फिर मांडुक्य कारिका का विस्तार आदि गुरु शंकराचार्य ने इसका भाष्य दिया मांडुक्य कारिका का। तो वास्तव में अद्वैत से संबंधित अद्वैत का मुख्य आधार, देखिए वैसे तो उपनिषद ईशादि नौ उपनिषद मूल उपनिषदों में लिए जाते हैं, माने जाते हैं, टोटल ग्यारह उपनिषद मूल कहे गए हैं छांदोग्य और बृहद आरण्यक उपनिषद को लेकर। इसके अलावा और भी उपनिषद हैं वैसे तो, लेकिन मूल उपनिषद मूल उपनिषद में अद्वैत को मुख्य आधार देता है मांडुक्य उपनिषद, जिसमें ये तीन अवस्थाओं की चर्चा है। जागृत, स्वप्न, सुसुप्ति और फिर तुरीय अवस्था की चर्चा मिलती है। ना अंत प्रज्ञा, ना बहिष्प्रज्ञा करके जो बताया गया है, ना प्रज्ञान घन, तुरिया के बारे में जो व्याख्या सातवें श्लोक में की गई है मांडुक्य उपनिषद में, उसी का विस्तार और अद्वैत मत का विस्तार करने के लिए इसको रखा गया है मांडुक्य कारिका का विषय, इसीलिए अत्यंत महत्वपूर्ण है। और मांडुक्य कारिका उत्तर देता है उस संघर्ष का जो द्वैत और अद्वैत के बीच चल रहा है। तो कहता है कि द्वैत तो अद्वैत का कार्य है, द्वैत और अद्वैत का कार्य है। बाद में द्वैतवादियों ने अद्वैतवादियों को मायावादी कहा। मायावादी कहा तो मायावादी शब्द गलत है, क्योंकि अद्वैत तत्व तो माया से परे था, माया से परे है ना, जहां माया का अंत हो जाएगा वहां अद्वैत प्रारंभ होगा, तो वो मायावादी कैसे हुए? विकृतियां आती हैं समाज में, विकृतियां आती हैं लोगों में, विकृतियां विचारों में नहीं आती, विचारधारा में नहीं आती। हाँ, किसी विचारधारा को मानने या उस मठ का या उस संप्रदाय का व्यक्ति गलत हो सकता है, लेकिन दर्शन गलत नहीं हो सकता, फिलॉसफी उसकी गलत नहीं हो सकती, व्यक्ति गलत हो सकता है, ठीक है, लेकिन जो विचारधारा अद्वैत प्रमाणित कर रहा है वह यही है कि द्वैत अद्वैत का कार्य है। द्वैत का चश्मा पहन के जब अद्वैत देखोगे तो नजर नहीं आएगा और विरोधाभास होगा, और अद्वैत से देखोगे तो समझ में आएगा द्वैत तो अद्वैत का ही कार्य है, द्वैत वास्तव में अद्वैत का ही कार्य है। तो जो द्वैतिक, जो द्वैत विचारधारा पहले थी, वैशेषिक की विचारधारा, तो वैशेषिक ने, लेकिन वो अपने, इसलिए अद्वैत में उसका विरोध नहीं है, शंकर उसका विरोध नहीं कर रहे हैं, उल्टी प्रशंसा कर रहे हैं। और जो दूसरे विषय थे, शंकर या फिर योगी गौड़पाद स्वयं, जो मन इंद्रिय आदि विषयों के सूक्ष्म विषयों को समझने के लिए वह कह रहे हैं कि सांख्य ही उचित है, सांख्य का अध्ययन करना चाहिए, मन इंद्रिय और पंचभूत इन सब विषयों को समझने के लिए। इसलिए अद्वैत ने अपनी विचारधारा नहीं निकाली, उसी विचारधारा को ले लिया जो सांख्य में पहले से दिया हुआ था उन सब विषयों में। लेकिन जब सत्ता की बात आई, पुरुष प्रकृति सत्ता की बात आई, तो उन्होंने कहा कि नहीं, इससे हटकर ब्रह्म की सत्ता है, ब्रह्म की सत्ता है, आत्मा इन सबसे परे है। तो इस तरह से अद्वैत की विचारधारा चलती है, इसलिए अद्वैत में विरोधाभास नहीं कहा गया। इसमें विरोधाभास द्वैत के साथ नहीं है, लेकिन द्वैतवादी का विरोधाभास है, अद्वैतवादी का विरोधाभास नहीं है, उसमें स्वीकार्य हो जाएगा, वो तो उसका कार्य मात्र है। जब तक कार्य में लगे हुए हो तब तक कहां जान पाओगे सत्य क्या है।
यह समस्या आ जाती है। तो इसीलिए यहाँ पर स्पष्टीकरण देते हुए कह रहे हैं कि यह द्वैत जो है वो अद्वैत का कार्य है, इसलिए द्वैत अद्वैत का भेद है। ऐसा कहने पर शंका हो सकती है कि अद्वैत के सामने द्वैत भी परमार्थ सत्य ही होना चाहिए, लेकिन इसलिए ऐसा नहीं है। इसी को समझाने के लिए, क्योंकि द्वैत परमार्थ नहीं है, समझाने के लिए आगे कहा जा रहा है मायया भिद्यते। इस श्लोक के अंतर्गत अठारहवें श्लोक में हम देखें इसको, मायया भिद्यते हेतन्नान यथाजम कथश्चन तत्वतो भिद्यमाने ही मर्त्यतामृतम व्रजेत। इस अजन्मा अद्वैत में माया ही के कारण भेद है, और किस प्रकार नहीं, यदि इसमें वास्तविक भेद होता तो यह अमृत स्वरूप मरणशीलता को प्राप्त हो जाता। अगर वास्तव में अद्वैत में भेद होता तो वो भी मरणशील होता ना, उसकी भी सृष्टि और विनाश होती, लेकिन ऐसा होता नहीं है। अद्वैत तो सर्वव्यापी सर्वदा ही है। द्वैत में ये सब चलता है क्योंकि द्वैत में माया है, द्वैत में बुद्धि है, द्वैत में इंद्रियाँ हैं, द्वैत में तर्क है, और अद्वैत तर्कों से परे है, माया से परे है, बुद्धि से परे है, इंद्रियों से परे है, उपासना के द्वारा जानने योग्य है, शास्त्रार्थ या मात्र अध्ययन से जानने योग्य नहीं है। अजातस्यैव भावस्य जाति मिच्छन्ति वादिनः अजातो ह्यमृतो भावो मर्त्यंता कथमिष्यति। द्वैतवादी लोग जन्महीन आत्मा के भी जन्म की इच्छा करते हैं, इसीलिए वो कहते हैं कि ब्रह्म भी आएगा। अरे भैया, सब कुछ ही ब्रह्म है, आएगा क्या वो? अलग से थोड़ी ना आएगा, वह सब कुछ ही ब्रह्ममय है। इसलिए योग सिद्धि में विश्वास रखा जाता है। अद्वैत और योग, पतंजलि का विचारधारा इस मामले में एक जैसी है। अद्वैत की विचारधारा और पतंजलि की विचारधारा इस मामले में एक जैसी है। वह सीधा इस बात को स्वीकार नहीं करते कि ब्रह्म ने अवतार ले लिया। जो सर्वव्यापी है, कण कण में व्याप्त है, उसे अवतारित अवतरित होने की कोई आवश्यकता नहीं है, क्योंकि जो सर्वव्यापी है ना उसके लिए कोई नीच है ना कोई ऊंच है। और अवतार का अर्थ होता है जो ऊपर से नीचे की ओर उतरता है। तो वो सिद्ध योगी जो जीवन मुक्त है, जीवन मुक्त किसे कहते हैं? कभी हम एक वीडियो व्याख्यान इस पर हम ले आएँगे, लगता है इसी मांडूक्य कारिका की चर्चा में ही ले आएँगे, तभी ये श्लोक स्पष्ट होगा। मात्र वही देह धारण करते हैं अपनी इच्छा से, और वो सामर्थ्यवान होते हैं, ऐश्वर्यवान होते हैं, वह छह भगों से संपन्न होते हैं, इसीलिए वही भगवान कहलाते हैं। ठीक है, तो परशुराम भगवान, भगवान परशुराम की कल जयंती थी। तो द्वैतवादी लोग जन्महीन आत्मा के भी जन्म की इच्छा करते हैं, ये यहाँ पर कह दिया।
द्वैतवादी लोग, यहाँ पर आत्मा भी कहने का मतलब ब्रह्म से है, तो द्वैतवादी लोग जन्महीन आत्मा के भी जन्म की इच्छा करते, उसका जन्म नहीं होता, और उस, क्योंकि उसका जन्म होने की आवश्यकता ही नहीं है ना, क्योंकि जो कुछ भी है सब उसी का तो है और वही है, सब उसी से प्रकाशित हो रहा है, तो सब कुछ वही है, पत्थर भी वही है, चलता फिरता मनुष्य भी वही है, उससे अलग कुछ भी नहीं है। ठीक है, तो द्वैतवादी लोग जन्महीन आत्मा के भी जन्म की इच्छा करते, किंतु जो पदार्थ निश्चय ही अजन्मा है, मरणहीन है, वह मरणशीलता को किस प्रकार प्राप्त हो सकता है? वह कभी मरणशील तो नहीं हो सकता ना। अगर आप उसे जन्मशील मानेंगे तो आपको उसे मरणशील भी मानना पड़ेगा। ठीक है, तो इसी प्रकार से इसको काटते हुए, इस विचारधारा को काटते हुए यहां पर यह बात समझाई जा रही है। तो ना भवत्य मृतम मर्त्यम ना मर्त्य मृतम तथा प्रकृतिर अन्यथा भावो कथंचित भवस्यति। मरणहीन वस्तु कभी मरणशील नहीं होती, मरणशील कभी अमर नहीं होता, किसी भी प्रकार स्वभाव की विपरीतता नहीं हो सकती। ठीक, तो ये यहां पर इसका, इसकी चर्चा की जा रही है। और जो उत्पत्तिशील जीव है वो कभी अमर नहीं हो सकता। ठीक है, तो विस्तार से यह अब आगे की चर्चा अलग हो रही है द्वैत अद्वैत से। तो द्वैत अद्वैत का भेद बताते हुए यही यहां पर स्पष्ट कर दिया गया है कि जो द्वैत है वह अद्वैत का कार्य है और अद्वैत उपासना का विषय है, इंद्रियों का विषय नहीं है। जितने भी तर्क दे रहे हो अद्वैत के विरोध में, वह सब बुद्धि से उत्पन्न है। पारमार्थिक अपारमार्थिक सत्ता है। भूततो अभूततो वापि सृज्यमाने समाश्रुति निश्चितम युक्ति युक्तम च यत भवति नेतरत। पारमार्थिक तथा अपारमार्थिक किसी भी प्रकार की सृष्टि होने में श्रुति तो समान ही होगी, अतः उनमें जो निश्चित और युक्ति युक्त मत हो वही हो सकता है, अन्य नहीं हो सकता। ठीक, तो जब व्याख्या होगी तो इस व्याख्या को भी समझाया गया है। तो मित्रों, मुख्य रूप से अद्वैत जो है वह पारमार्थिक विषय है, द्वैत जो है वह व्यवहारिक विषय है, वह बुद्धि का विषय है। या वह जहां भी तर्क आएगा, इंद्रियां आएंगी, वह बुद्धि है। अद्वैत मतलब अंतर्मुखी हो जाओ, उतर जाओ। ठीक है, अद्वैत का अर्थ होता है उतर जाओ, ठीक ना, ये चीज। ठीक, तो ये प्रश्न है। तो चलिए इस पर हम अब चर्चा करेंगे आपके कमेंट के हिसाब से।
लोग क्या कमेंट करते हैं, क्या पूछते हैं, क्या करते हैं। प्रणाम सद गुरुदेव गोपाल शर्मा जी, प्रताप जाला, प्रणाम गुरु जी, जय श्री सोमनाथ, गीता देव जी, जय माता कामरूप कामाख्या, अनिला जय जी, गीत कामरूप कामाख्या जी, अनिल कुमार जी, स्वामी जी कोटि कोटि नमन, चितरंजन बरुआ जी, मदन कुशवाहा जी, महेश राम पिस्दा जी, अपूर्व विश्वकर्मा जी, सबका बहुत अभिनंदन। रामनिवास मीना जी, जगत नारायण जी, वीरपाल यादव जी, राम राम संग्राम माने जी, मनोज शुकीजा जी, हर हर महादेव, स्मिता सावंत जी अभिनंदन, वैजनाथ कुशवाहा जी अभिनंदन, महेश मकवाना जी, विक्रम सिंह जी अभिनंदन, माधुरी कोले जी अभिनंदन, गोपाल शर्मा जी, उषा छाबरा जी, राजू पाल जी, हरिओम तत्सत, चंदन जना जी प्रणाम गुरु जी, आपको मेरा एक अनुरोध है, भारतीय महापुरुष का जीवन चर्चा आएगा, आएगा भविष्य में, अभी नहीं। निज स्वरूप माँ स्थित कब आएगी? उपासना से ही आएगी। ब्रह्मांड और ब्रह्मांड की प्रत्येक वस्तु घूमती चलायमान है जो बदलती रहती है। जी हाँ। मनीष श्रीवास्तव जी, गुरु जी, जीव का निर्माण अपने आप होता है या ब्रह्म जी द्वारा, और एक बार होकर बहे क्या चौरासी लाख योनियों में विचरता है क्या, और अंत में मोक्ष प्राप्त करता है क्या? जीव की गति है, जीव करता है ये सब, इसलिए जीव की उत्पत्ति है, जीव का जन्म है, जीव का मरण है, जीव मरणशील है। क्या रचना जी, चंदन कुमार जी अभिनंदन। क्या संपूर्ण ब्रह्मांड की कोई शुरुआत या अंत है या वे अनंत हैं? क्या संपूर्ण ब्रह्मांड की कोई शुरुआत या अंत है? अनंत ही है जी, अनंत ही है, उसकी सृष्टि अनादि ही है। हाँ, सृष्टि वस्तुओं की सृष्टि और अंत है, दृश्यों का सृष्टि और अंत है, परंतु सृष्टि और अंत स्वयं में अनादि है। सृष्टि और प्रलय स्वयं में अनादि है, प्रलय का कभी प्रारंभ नहीं हुआ। सृष्टि हो रही है तो प्रलय भी हो रहा है, यह प्रक्रिया निरंतर चल रही है, यह द्वैत की स्थिति है। पर व्याप्तता, और यह भी प्रलय और सृष्टि भी इंद्रिय विषय है, माइक विषय है, ठीक है, यह अद्वैत का विषय नहीं है। सृष्टि होना, प्रलय होना, यह विषय किसका है? द्वैत विषय है। यही ब्रह्म का कार्य है। लेकिन ब्रह्म स्वयं इस भेद से परे है, स्वयं इस भेद से परे होने के कारण वह मरणशील नहीं है।
पव्याप्तता निर्व्याप्तता का अंतर कितना है? जैसे हम खुद को ही देख पा रहे हैं। परव्याप्तता किसमें परव्याप्तता और निर्व्याप्तता मतलब जहां कोई व्याप्त नहीं है, जहां वो व्याप्त नहीं है। आप ईश्वर हो या खुद को ईश्वर का अंश मानते हो, जबकि उनकी कोई व्याख्या ही नहीं। पहली बात तो है कि ईश्वर क्या है, ईश्वर क्या है? प्रचलित भाषा में ईश्वर को जानेंगे या आप ईश्वर को जानेंगे संस्कृत भाषा में ईश्वर शब्द का जो अर्थ निकलेगा, दो विषय हैं। ईश्वर का विलोम क्या है? नश्वर। जो वस्तुएं नष्ट होने वाली हैं वो नश्वर है, और जो वस्तुएं नष्ट नहीं होने वाली हैं वो ईश्वर है। तो ईश्वर कभी नष्ट नहीं होता। हाँ, ऐन्द्रिक जगत में यहां पर ये जो डिफरेंस है, इंद्रिय जगत और इंद्रियातीत जगत, भाव जगत और भावातीत, यहां से स्लिप मार जाने के बाद जब यहां पर फोकस नहीं होगा तो बातें कुछ की कुछ हो जाएगी, क्योंकि द्वैत आ जाएगा, और जहां द्वैत आएगा वहां तर्क आ जाएगा। ठीक है, तो जब आप अद्वैत रूप की बात करेंगे, जब आप अहमात्मा की बात करेंगे कि मैं आत्मा हूं, तो जी हां मैं ईश्वर हूं, क्योंकि ईश्वर कभी नष्ट नहीं होता। हां, कुछ लोगों ने ईश्वर की व्याख्या यह समझ के रखा हुआ है कि ईश्वर शक्तिशाली होता है, जहां चाहे वो करके दिखा देगा, जो चाहे वो कर देगा, कहीं भी प्रकट हो जाएगा, चमत्कार कर देगा, वो कर देगा। ऐसी कोई व्याख्या ईश्वर के संदर्भ में नहीं आती। अगर ईश्वर शब्द का अर्थ निकालेंगे तो बस इतना है, ईश्वर शब्द का अर्थ जो नष्ट नहीं हो, जो सनातन है। ईश्वर और सनातन ये दोनों पर्यायवाची शब्द हैं। ईश्वर और सनातन दोनों पर्यायवाची शब्द हैं। ईश्वर का अर्थ ये नहीं है कि वो सिद्धि संपन्न है, वो ये करके दिखा देगा, वो करके दिखा देगा। हाँ, एक सिद्ध योगी कर सकता, एक सिद्ध योगी बहुत बड़े बड़ी चीजें कर सकता है, इसीलिए वो भगवान है, भग संपन्न है। इसलिए परशुराम जी भगवान, राम जी भगवान, कृष्ण जी भगवान। लेकिन जब आप ईश्वर शब्द का प्रयोग कर लेते हैं तो ईश्वर का ये अर्थ नहीं होता कि वो ये करके दिखा दे, वो करके दिखा दे। जी नहीं, ईश्वर मतलब बस जो एलिमेंट्री है, जो तात्विक है, जो सर्वव्यापी है, जिसी से वह एक ही तत्व है जिससे सब बना है, और वो पारमार्थिक है, वो पारमार्थिक है। तो पारमार्थिक रूप से प्रत्येक व्यक्ति ही ईश्वर है, और वो एक ही ईश्वर है, वो अलग अलग नहीं, वो एक ही है।
यही तो पिछले चर्चाओं में क्या कहा गया, जो आकाश है, घटा आकाश है, अलग अलग जगहों पर जो आकाश का रूप है वो अलग अलग है, लेकिन सत्य है कि आकाश आकाश ही है। ना वो नीला है, ना वो पीला है, ना वो काला है, ना वो हरा है, ना वो धूल मिट्टी वाला है, ना वो बादल वाला है। आकाश आकाश है बस, लेकिन फिर भी अलग अलग दिख रहा है। तो इस कारण से अद्वैत, इसीलिए जब भी बात तर्क किया जाएगी, तर्क किया जाएगी तो अद्वैत का एक ही उत्तर होगा कि भैया अद्वैत उपासना का विषय है, अद्वैत साधना का विषय है। तुम किसी भी वस्तु का लाभ तर्कों से नहीं उठा सकते। अगर उठा सकते हो तो ठीक है, रोटी रोटी कहो और तीन दिन खाना मत खाओ। रोटी की चर्चा करो, रोटी पे तर्क करो, भोजन के ऊपर तर्क करो और भोजन मत करो, क्या पेट भर जाएगा? नहीं भरने वाला। इसलिए आध्यात्मिक विषयों का सही लाभ मात्र अंतर्मुखी होकर ही आने वाला है, साधना से ही आने वाला है। ठीक है, इसीलिए सब कुछ अथर्व श्रुति, आगे श्रुति की चर्चा आएगी, थोड़ा सा कल चर्चा होगा ब्रह्म के अवतार के ऊपर कि ब्रह्म अवतार लेता है नहीं लेता है, कैसे लेता, कैसे वर्णन किया जा रहा है। पतंजलि के मत को भी कल लिया जाएगा। यद्यपि पतंजलि के मत पर एक वीडियो ऑलरेडी है हमारे चैनल पर कि सिद्ध पुरुषों का जन्म कैसे होता है, वो बताया हुआ है। तो उस मत और इस मत के अनुसार देखते हुए हम चर्चा करेंगे कि वास्तव में क्या है, सिद्ध पुरुषों के जन्म के पीछे या अवतार के पीछे किस प्रकार की चीजें हैं। तो यही तथ्य आ जाता है। लेकिन जब हम सर्वव्यापी आत्मा की बात करते हैं, ब्रह्म की बात करते हैं, तो वहां पर वो तो पहले से ही सर्वव्यापी भी क्या, वो तो सर्वत्र है। सर्वव्यापी ये हिंदी में बोला जाता है, लेकिन कभी भी आप ब्रह्म और आत्मा के लिए श्लोक देखेंगे, मांडुक्य उपनिषद में जो श्लोक लिखे गए हैं या मांडुक्य कारिका में जो श्लोक लिखे गए हैं, वहां पर सर्वत्र लिखा गया, सर्वव्यापी नहीं, सर्वत्र है, सर्वत्र है। थोड़ा सा डिफरेंस है सर्वव्यापी और सर्वत्र कहने में। सर्वत्र मतलब ये स्वयं ही सर्वत्र है, स्वयं ही तत्व है, उसका कोई निश्चित स्थान नहीं है। लेकिन जब आप उसे सर्वव्यापी या कहते हो कि जैसे कि कुछ लोग एग्जाम्पल देंगे बल्ब, बल्ब की रोशनी पूरे कैमरे में फैल रही है तो कमरे के अंदर बल्ब सर्वव्यापी हो गया। जी नहीं, वो तो एक स्थान पर निश्चित है, लेकिन वो एक स्थान पर निश्चित नहीं, वो तो सर्वत्र ही स्थित है।
वह तो सर्वत्र ही स्थित है। इसलिए जो कुछ भी घटित हो रहा है उसी में घटित हो रहा है और जो भी घट रहा है उसी में लीन हो रहा है, उसी में लीन हो रहा है और उसी से उत्पन्न होकर उसी में लीन होए जा रहा है। जैसे समुद्र की लहरें समुद्र में ही उत्पन्न होकर समुद्र में ही लीन होती रहती हैं, वैसे ही ब्रह्म से सब कुछ ब्रह्म में ही लीन होता रहता है। यह तो ऐन्द्रिक, इसीलिए कई बार इस विषय को मैं बोलता हूं कि इंद्रियों का जगत मिथ्या है। और इस बात को शास्त्र छोड़ दीजिए, अद्वैत की विचारधारा ही नहीं, आज का विज्ञान भी प्रमाणित करता है। क्योंकि वो ये कहता है कि प्रत्येक इंद्रियों की अपनी सीमा है, उनके देखने की सीमा है, उनके अनुभव करने की सीमा है, मन की भी सीमा है। ये मत कहना कि मन सब कुछ देख लेगा, सब कुछ जान लेगा। निर्भर करता है उसकी अपनी एकाग्रता क्षमता पर, वो कितना एकाग्र हो सकता है। और एक सीमा के बाद वह एकाग्रता क्या, वो तो स्वयं ही अपना अस्तित्व खो देगा। जब ज्यादा एकाग्र हो जाएगा तब, ठीक है। इसलिए अद्वैत के लिए द्वैत उसका कार्य है, द्वैत अद्वैत का कार्य है, ठीक है। इसलिए अद्वैत से द्वैत समझ में आता है, लेकिन द्वैत से अद्वैत को समझना संभव नहीं है। इंद्रियों से और भावनात्मक विषयों से और तर्कों के विषय से अद्वैत को समझ पाना बस एक इशारा किया जा सकता है। इसलिए अद्वैत के जो ग्रंथ हैं, अद्वैत के जो सूत्र हैं, वो एक इशारा मात्र है। समथिंग बियॉन्ड योर इमेजिनेशन, ठीक, आपकी कल्पनाओं के परे, आपकी भावनाओं के परे, भावातीत, भावातीतम त्रिगुण रहितम, हम्म, भावातीतम, बियॉन्ड इमोशंस, बियॉन्ड सेंटिमेंट्स, भावातीतम त्रिगुण रहितम, तीन गुणों से परे। क्योंकि जहाँ भावनाएँ होंगी वहाँ तीन गुण हो गई होंगे। भावनाएँ या तो सात्विक होंगी या राजसिक होंगी या तामसिक होंगी, ठीक है। तो बियॉन्ड तीन गुणों से परे, तो जहाँ तीन गुणों से, और ऐन्द्रिक जगत तीन गुणों के वश में है, तीन गुणों के वश में है, तो इस प्रकार से द्वैत अद्वैत का भेद बन जाता है। इसलिए द्वैत के मत में अद्वैत का विरोध हो सकता है, लेकिन अद्वैत के मत में द्वैत अद्वैत का ही कार्य है। यह द्वैत जगत अद्वैत का ही कार्य है। इसीलिए जो पिछले शंकर ने पिछलों को उत्तर दिया, उन्होंने माधवाचार्य को उत्तर नहीं दिया है। कोई भी विचारक आएगा तो अपने पिछले विचारकों को उत्तर दिया, तो उनको उत्तर दिया कि भाई आपने जो खोज किया है वैशेषिक के जो परमाणु है वो सही है, अणु की खोज सही है, न्याय दर्शन में तर्कों की खोज सही है, योगज अनुभूतियों के बारे में लिखना सही है, कोई आपत्ति नहीं उससे, द्वैत के हिसाब से वो सही है। इसलिए अद्वैत में विरोध नहीं है। अद्वैत किसी का विरोध नहीं करता है। क्यों विरोध नहीं करता है? क्योंकि उसको पता है अद्वैत किस तरह से बात करता है। जैसे कि एक छोटा सा बालक है ना, और एक बड़ा उसका पिता है, तो जो बालक जो बातें बोलेगा या गलतियां करेगा, जो पिता है उसको माफ करेगा या उसको थोड़ा सा समझा देगा, क्योंकि वो बालक है, वो जानता है ये गलतियां करेगा, वो इसी ढंग से बोलेगा। तो अद्वैत सबका पिता हो गया। अद्वैत सबको कह रहा है कि तुम गलत नहीं हो, तुम सही हो। लेकिन ऐसा हो सकता है कि बालक को लगने लग जाए कि मेरा पिता गलत है शायद, क्योंकि अभी वो उस उम्र में नहीं पहुंचा है। और ज्यादातर तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह, सत्रह साल की उम्र में लोगों को लगने लग जाता है कि शायद मेरे माता पिता गलत हैं, शायद ये फिल्मी दुनिया ज्यादा सही है। लेकिन जब वो स्वयं माता पिता बनता है, स्वयं बड़ा हो जाता है, तो उसको समझ में आता है कि नहीं, मेरे माता पिता जो मुझसे अपेक्षा रखते थे, मैं भी तो अपनी संतानों से वही रखूंगा। तो उसे समझ में आ जाता है फिर। तो ये चीज होनी शुरू हो जाती है। इसलिए द्वैत अद्वैत, द्वैत अद्वैत का कार्य है। अद्वैत में विरोधाभास नहीं है द्वैत के प्रति, लेकिन द्वैत में विरोधाभास हो सकता है, क्योंकि वह विरोध में ही पैदा होता है, वह इंद्रियों के वशीभूत वाली दुनिया में ही पैदा होता है, वह माइक दुनिया में ही पैदा होता है, इसीलिए यह भेद आ जाता है। ठीक, तो चलिए, हम्म, अर्जुन को उपदेश देने वाले कृष्ण भगवान थे जी, भगवान कृष्ण कहते हैं हम उनको, भगों से संपन्न भगवान। ठीक, वह अपने आत्म स्थिति से, वो अपने ब्रह्म स्थिति से अर्जुन को ज्ञान दे रहे। क्या हम ब्रह्म हैं? अगर हैं तो तुम क्यों माया में बंधे हुए हैं? ठीक ना, हम ब्रह्म हैं, तत्व रूप में ब्रह्म हैं, और माया तो इंद्रिय जगत है। अब शंकर ने जितने भी ग्रंथ लिखे, क्या वो माया नहीं है?
जितने भी शास्त्र लिखे गए, क्या उसको आप माया मानेंगी? एक बात बताइए। तो माया तो ब्रह्म का कार्य है ना, माया तो ब्रह्म का कार्य है। माया और ब्रह्म, ब्रह्म को जान लेने के बाद माया और ब्रह्म का विरोध नहीं है। और आपके प्रश्न में विरोध दिखाई दे रहा है, आपके प्रश्न में विरोध दिखाई दे रहा है माया के प्रति कि भाई अगर तुम ब्रह्म हो तो माया में क्यों बंधे हुए हो? भैया माया तो ब्रह्म का कार्य है, तो कार्य तो करेगा ना। अगर माया ब्रह्म का कार्य है तो कार्य तो होगा और हो रहा है, समझ लेने वाली बात है। इसीलिए मांडुक्य कारिका के जो तर्क हैं वो कुछ ऐसे ही तर्क हैं। इसीलिए एक पक्षपाती विचारधारा को लेकर जो लोग रहते हैं उनके लिए मुश्किल है। और अद्वैत आपको इतना निष्पक्ष कर देगा, क्योंकि अद्वैत पक्षपाती नहीं होता। पक्षपाती ना होने के कारण द्वैत की बातें उसे स्वीकार हो जाती हैं। माया द्वैत है तो द्वैत का कार्य चल रहा है। जितनी भी रचना हो रही है, जितनी भी बातें हो रही है, जितने भी तर्क हो रहे हैं, सब माया में है, माया से परे नहीं है। क्योंकि जहाँ से, जहाँ माया से परे हो जाएगा वहाँ निशब्द हो जाएगा, वहाँ शब्दातीत हो जाएगा, वहाँ भावातीत हो जाएगा। और यहाँ पर तो भावनाओं की अभिव्यक्ति हो रही है, ठीक है। तो माया के बंधन में क्यों हो? क्यों? ब्रह्म तो, माया तो है ही ब्रह्म का कार्य, तो कार्य तो माया रूपी कार्य तो चलेगा ही चलेगा। अर्जुन को उपदेश देने वाला कृष्ण कौन थे? अर्जुन को उपदेश देने वाले कृष्ण भगवान थे, श्री भगवान कृष्ण थे वो, ठीक। एक बात बताइए, महेश नहीं, किसने पूछा ये? हाँ, Manish Patel ji, for you I am asking a question. Arjun को उपदेश देने वाला कृष्ण कौन है? यह प्रश्न आपने किया। लेकिन जब श्री कृष्ण अपनी विभूतियों की चर्चा करते हैं तो कृष्ण कहते हैं कि मैं पांडवों में अर्जुन हूँ। तो अब यह बताइए कि अर्जुन कौन था? मनीष पटेल जी अगर उत्तर दे सकते हैं ये व्याख्यान खत्म होने के पहले तो जरूर दीजिए। गीता के अंदर ये लिखा हुआ है, अपनी विभूतियों का वर्णन करते हुए श्री कृष्ण कहते हैं कि मैं पांडवों में अर्जुन हूँ, मैं पांडवों में अर्जुन हूँ। It means Arjun is also Krishna. इसका अर्थ यह हो गया ना कि अर्जुन भी कृष्ण है।
अर्थ तो यही निकलता है। अब आप उसकी व्याख्या करने में, टिप्पणी लिखने में लंबा चौड़ा टिप्पणी लिख जाओ, तर्क दे देकर दे देकर दे देकर, तो बात अलग, वो तर्क तर्क ही रहेगा। लेकिन कृष्ण जो कह रहे हैं उसको समझने के लिए मात्र तर्क और अध्ययन से नहीं, उपासना, इंद्रियों के परे जाने की साधना करनी पड़ेगी। ऐसे ही नहीं हो जाएगा। क्यों क्यों बता रहे? छठे अध्याय में अर्जुन को अभ्यास के बारे में क्यों बताया जाए? क्यों त्रिगुणी माया से ऊपर जाने की बात की जा रही है? दैवी ही सा गुणमयी माया दूरत्या मामेव प्रपदन्ते माया मेताम तरंती ते। तो जो अर्जुन है ना, वह भी कृष्ण ही था। तो अब आप बताइए, क्या अर्जुन भगवान नहीं था? फिर अर्जुन ईश्वर नहीं है क्या? तो कृष्ण की पूजा क्यों कर रहे हो? हर जगह अर्जुन की मूर्तियां क्यों नहीं लगा रहे? कृष्ण ने तो कहा है कि पांडवों में अर्जुन मैं ही हूं। तो गीता से प्रश्न आप करो, छोटे नॉलेज पे नहीं, गहन अध्ययन पर। जहां गहन अध्ययन और अनुसंधान होगा, मात्र अध्ययन से भी नहीं, अनुसंधान होना चाहिए, रिसर्च होना चाहिए। और रिसर्च मात्र अध्ययन करके नहीं, प्रैक्टिकल करके, ध्यान में उतर कर, कम से कम उस मार्ग पर चलो तो जो इंद्रियों के पार तुम्हें ले जाता है। तुम उस पर चल भी नहीं रहे और चाहते हो कि सब कुछ समझ में आ जाए, तो वह भी संभव नहीं। ठीक, चलिए। अर्जुन को उपदेश देने वाले कृष्ण हरिओम जी सा। पूरे ब्रह्मांड का घुमाव एक तरफा क्यों है? ये कहाँ लिखा हुआ है कि पूरे ब्रह्मांड का घुमाव एक तरफा है? पहले तो ये बताइए। निषेध प्रक्रिया में अलगाववाद होता है या विधि प्रक्रिया सब वही है? वही है जी, निषेध प्रक्रिया क्या निरोध प्रक्रिया है, ठीक ना, निरोधात्मक प्रक्रिया है। भक्ति को भी निरोधात्मक माना गया है नारद भक्ति सूत्र में। ठीक, चलिए। गुरुजी क्या दक्षिण दिशा की तरफ मुंह कर कर ध्यान नहीं करना चाहिए? कर सकते हैं, ऐसी कोई बात नहीं, कर सकते हैं। हाँ, ये होता है, देखिए ध्यान तो आप हर दिशा में कर सकते हैं, लेकिन ईशान कोण की तरफ ध्यान करना श्रेष्ठ कहा जा सकता है, बस इतना ही है।
गुरु जी द्वैत अथवा मतलब अलग अलग सत्व जैसे मन, बुद्धि, चित्त अलग अलग बुद्धि, सत्व, वेदर इज इट राइट? हाँ जी, द्वैत में यही सब आएगा, बुद्धि, चित्त, मन सब द्वैत में ही आएंगे। वैभव वैभवी पांडे जी, सच में आपकी नॉलेज बहुत अच्छी है। ओके, बहुत बहुत अभिनंदन, स्वागत है आपका। ईश्वर ब्रह्म में क्या अंतर? एक ही है जी, अभी तो चर्चा होगी ना, ईश्वर ब्रह्म की चर्चा होगी। नाद और चित्त दोनों एक ही है जी? नहीं, नाद और चित्त दोनों एक कैसे हो सकते हैं? हाँ, चित्त के माध्यम से ही नाद अनुभव होता है, लेकिन नाद और चित्त एक नहीं। जान तुम ही तुम ही हो जाए, ईश्वर वो है जिसको तीनों काल, बिल्कुल सही है। हम उस ब्रह्म को जब जानने लग जाते हैं तो उसी में लीन होने लग जाते हैं, वही हमारा निज स्वरूप है। प्रफुल्ल देवरा ओम प्रणाम, बिल्कुल सत्य। भूतों की साधना से क्या उनसे कुछ काम लिया जा सकता है क्या? जी नहीं, ना ले तो बेहतर है, क्योंकि जो कीचड़ में हाथ डालता है दूसरों पर कीचड़ डालने के लिए या कुछ करने के लिए, तो उसका भी हाथ गंदा होता है, तो गंदी चीजों से काम ना ले तो अच्छा है। गुरु जी कृष्ण से भी ऊपर कोई है? अगर है तो वो क्या है? कृष्ण कौन है? पहली बात तो ये, कृष्ण क्या है? वो मोर मुकुट वाला, जिसने मोर मुकुट द्वापर युग में जिसने रूप धारण किया था, क्या उस रूप को कृष्ण मानते हो? अगर उस रूप को कृष्ण मानते हो तो कृष्ण से ऊपर तो बहुत कुछ है फिर। अगर तत्व को कृष्ण मानते हो तो कृष्ण से ऊपर कुछ भी नहीं है। ठीक है, इसका यही उत्तर हो सकता है। तो कृष्ण ने अपने तत्व की चर्चा की अर्जुन से, अपने रूप की भी चर्चा की है। तो जब तत्व को कृष्ण मानोगे तो कृष्ण से ऊपर कुछ नहीं हो, तो सर्वव्यापी है फिर। फिर तो कृष्ण एक नाम मात्र का है, बाहर से एक, जैसे ब्रह्म कहते हैं वैसे हमने कृष्ण कह दिया, वैसे हमने राम कह दिया। आदि गुरु शंकराचार्य क्यों कहते हैं ब्रह्म ब्रह्म कहने से कुछ नहीं होने वाला, बेकार की बात। न गच्छति विना पाणम व्याधिर औखद शब्दता बिना अपरोक्ष अनुभवम ब्रह्म शब्दायण उच्यते। कि जिस प्रकार औषधि का नाम लेने से बीमारी दूर नहीं हो सकती, वैसे ही ब्रह्म ब्रह्म कहने से कोई ब्रह्म नहीं जान जाओगे। राम राम कहने से राम नहीं जान जाओगे, कृष्ण कृष्ण कहने से कृष्ण नहीं जान जाओगे।
ठीक है, दवाई दवाई कहने से बुखार दूर नहीं हो जाएगा, क्रोसिन क्रोसिन कहने से सिर का दर्द नहीं दूर हो जाएगा। ठीक है, तो इस प्रकार से विषयों को समझाया गया है, बताया गया है। तो चलिए इसी के साथ आज की विचारों को यहाँ विराम देंगे। प्रश्न बहुत हैं, आगे कई प्रश्न बीच में भी मैंने छोड़े हैं जो लग रहा था कि विषयांतर करके पूछे गए हैं। विषयांतर मतलब ना तो वो आध्यात्मिक हैं और ना ही आज की चर्चा से संबंधित है। तो चर्चा से संबंधित प्रश्न ही किया करें, कोशिश करें जो चर्चा में है वही प्रश्न किया करें। ठीक है, अपूर्व विश्वकर्मा जी, माया ब्रह्म का ही कार्य है, यह समझ में आया। जी हाँ, यही समझना था, माया ही द्वैत है। भक्ति युग अपना कर, भक्ति योग हाँ अपना कर मोक्ष प्राप्त कर सकते हैं अवश्य, लेकिन मोक्ष प्राप्त करें वह बहुत दूर की बात है। मोक्ष हम प्राप्त करें यह बहुत दूर की बात, ईश्वर को अवतार लेना क्यों आवश्यक है कल बताएंगे, कल। तो आ, मोक्ष प्राप्त करें यह बहुत दूर की बात है। जीवन जीना सीख लें वही सबसे बड़ी बात, ठीक है ना। मरना सीखो, जीना सीखो, दो काम सीख लो, बाकी अपने आप हो जाएगा। मोक्ष अपने आप, अगर दो काम सीख लिए अपने आप ही हो जाएगा। और उसके लिए योग सीखना है, उसी के लिए भक्ति योग है, उसी के लिए ज्ञान योग, राजयोग है। वो एक ही है, अलग अलग संदर्भ से अलग अलग नाम दिए हुए हैं बस। तो चलिए ठीक है, विराम देते हैं, विदा लेते हैं आपसे। बहुत बहुत आभार आप सभी का इस चैनल से जुड़ने के लिए। जुड़ें, और अगर आपको लगता है कि इसकी चर्चा श्रेष्ठ है तो अवश्य आप इसका लाभ उठाएं। बहुत बहुत आभार, और शेयर करें, सब्सक्राइब करें, शेयर जरूर करें। और कुछ भी अगर आपको लगता है, क्योंकि देखिए ये जो भी विचार हैं, आप ये मत सोचिएगा कि बस मैं यहां पर बैठा बोलना शुरू हो गया। अध्ययन अनुसंधान, मैं खुद पहले इस श्लोकों का अध्ययन पहले भी कर चुका हूं, वैसे तो करता भी हूं, उन पे विचार करता हूं, जो बातें लिखी जा रही हैं उनको समझता हूं, तब आपके सामने स्पष्ट किया जाता है। ध्यान योग, ध्यान साधना, इसीलिए मैं, कई लोग हैं जो दो दो तीन तीन वीडियोस बनाते हैं, लेकिन कई अपना दिनचर्या, अपनी योगाभ्यास, ध्यान साधना का अभ्यास, सारी चीजें चलती रहती हैं और अध्ययन भी चलता है, अनुसंधान भी चलता है, तब जाकर आपके समक्ष यह चर्चा रखी जाती है। ठीक है मित्रों, तो इसीलिए अगर आप कोई भी इस कार्य के उपलक्ष्य में कोई दान अनुदान करना चाहें तो डिस्क्रिप्शन में जाएंगे तो वहां पर बहुत सारे ऐसे यूपीआई नंबर, अकाउंट नंबर और ये सब सारी चीज़ें दी हुई हैं, आप उस पर कर सकते हैं। Paytm, google pay सब दिया हुआ है। कुछ कुछ चीज़ें जो हैं जो पहले बनी थी वो आप कर सकते हैं। आगे चलिए, कभी और कुछ होगा तो उस विषय में ज़रूर बताया जाएगा आपको। कई कोर्सेस हैं, मैंने कल भी बोला था, आएंगे आगे, तो आप उसका लाभ उठा सकते हैं। अभी JUPITER course, सन MEMBERSHIP, साधना करना चाहते हैं, अंतर्मुखी ध्यान करना चाहते हैं तो जरूर ही अभ्यास कीजिए। इंद्रियों से परे जाकर Transcendental Meditation, ये सब आप इसका लाभ उठाइए। ठीक है, मोपला कब, तो मोपला पर जो चर्चा चल रही है उस पर दो तीन लेक्चर और आने हैं बाकी, वो आएंगे, कल से आ जाएंगे, आज नहीं आएंगे, वो कल से आपको मिल जाएंगे। ठीक है, तो बहुत बहुत आभार आप सभी का।